को दिखाऊं तो ये कुछ इस तरह का दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक ही सेल में सारा डेटा टाइप कर दिया गया है और अगर इस डेटा का टोटल आप निकालना चाहें तो आपके लिए टोटल निकालना बहुत मुश्किल है। इस डेटा को आप।
स्टार्टिंग में ये डेटा मैंने आपको दिखाई दिया था। यहाँ पे एक बार हम इसे गौर से और देखेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे जब भी मैं सेल पे क्लिक कर रहा हूँ तो एक ही सेल के अंदर ये सारा डेटा इस तरह से टाइप किया हुआ है। ऐसा अक्सर तब होता है, या तो हम किसी वेबसाइट से कोई डेटा कॉपी करते हैं तो वहाँ पे कुछ सेल्स बने रहते हैं जो कि ज्यों की त्यों यहाँ पे पेस्ट होने के बाद इस तरह के दिखाई देते हैं। सो यहाँ पे आप देख रहे हो कि अगर मैं सेल पे क्लिक करूँगा तो सारा डेटा इस तरह से मुझे दिख रहा है। अब अगर इसे मैं यहाँ से सम भी करना चाहूँ तो मैं नहीं कर सकता हूँ क्योंकि एक ही सेल में टेक्स्ट भी है और नंबर्स भी दिए गए हैं। तो सबसे पहले तो हम इनको एक सीरीज़ में लेके आते हैं और सीरीज़ में लेके आने के लिए हमें सिंपल इसको यहाँ से सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आपके पास भी ऐसा डेटा है तो आप कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैं एक नई शीट पे जाऊँगा और यहाँ से राइट क्लिक करके पेस्ट स्पेशल के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको ट्रांसपोज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो हमारे पास जो डेटा है वो अब कुछ इस तरह से दिखाई देने लग जाएगा, जो पहले इस तरह से दिखाई दे रहा था। अब इस डेटा को हमें कन्वर्ट करना है कॉलम के अंदर, जो अभी टेक्स्ट के रूप में यहाँ लिखा हुआ है, इसको हम यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद डेटा टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा टेक्स्ट टू कॉलम का। टेक्स्ट टू कॉलम मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आपको एक ट्रिक और इस्तेमाल करना है कि कैसे करना है। सो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डीलिमिटेड का जो ऑप्शन मिलेगा इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। तो नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डीलिमिटेड्स के बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जिसमें कि टैब, सेमीकोलन, कॉमा, स्पेस और अदर्स का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे हम अदर्स पे क्लिक करेंगे, टैब से हम ऑप्शन को यहाँ से हटा लेंगे और अदर्स पे जाके हम कंट्रोल जे को प्रेस करेंगे। कंट्रोल जे प्रेस करते ही जो आपका सारा डेटा है वो जस्टिफाई हो जाएगा। अब देखिए इसमें कुछ जो लेटर्स हैं वो इधर उधर भाग रहे हैं, लेकिन इनको भी हम सही कर लेंगे। इसके बाद सिंपल अगर आप यहाँ से डायरेक्ट भी फिनिश पे क्लिक कर देंगे तब भी ये डेटा कन्वर्ट हो जाएगा। हम तीसरे स्टेप पे जाएंगे ही नहीं आगे, तो यहीं से हम इसे फिनिश कर देंगे। तो आप देखेंगे सारा जो डेटा है वो हमारा अलग-अलग सेल्स में आ गया है। अब अगर सेल्स बड़े हैं तो सारे सेल्स को सेलेक्ट कर लो और यहाँ से अपने जो भी हाइट आपको देनी है वो आप दे दो और यहाँ से कॉलम को भी सेलेक्ट कर लो और यहाँ से जाके आप इसको चाहो तो सेंटर कर लो। और अगर टेबल में कन्वर्ट करना चाह रहे हो तो यहाँ से आप कोई भी टेबल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लो और उसको कन्वर्ट कर दो। मैं इस तरह से इसको सेलेक्ट करके और यहाँ से कोई भी एक टेबल ऑप्शन ले लेता हूँ। तो कोई भी एक टेबल ऑप्शन हम यहाँ से ले लेंगे, जैसे कि ये वाला। अब आप इसको चाहे सम करना चाहो तो भी आप कर सकते हो, आप जो चीज़ करना चाहो इसके साथ में कर सकते हो। तो मैं सम करके आपको दिखा देता हूँ। ऑटो सम पे क्लिक करना है, एंटर करना है और देखो यहाँ पे ये डेटा का सम हो गया बहुत आराम से। जो कि डेटा स्टार्टिंग में आपको इस तरह का दिखाई दे रहा था, अब वो आपको कुछ इस तरह का दिखाई देने लग जाएगा। सो है ना मज़ेदार। अगर ये ट्रिक आपको अच्छी लगी हो एम एस excel की और आगे भी आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाह रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।